दोस्तो सामुंडा इलेक्रोनिक में आपका बहुत-बहुत स्वागत है आज आपको डिडी फ्री डिस का जो सेटे बोक्स आता है उसका कार्ड रिपेर करके दिखाऊंगा दोस्तो इसमें नो सिगनल का प्रोब्लम है तो भी मैं यहां से ओन करके आपको एक बार प्रोब्लम दिखा देता हूँ तो भी यहां पर देखे तो यहां पर रहा है तो जोस्तै स्क्रिंए में भी आप डिखा дेखता ह। तो दुस्तों यहां पर नौफ सिग्नल आ रहा है तो भी एक बार उतर सुनकर को लिधक आप तो भी यहां पर भी एम ने वाईर चोड़ के रखा है यहां पर देख सकते हो तो भी यहां पर एम ने जो केबल है डीटीएस का वो जोड़के रखा है तो अभी आप स्टी स्क्रीन में दीखिए तो अभी दोस्तों यहां पर सो टका हो चुका है लेकिन यहां पर नोट प्रोग्राम फाउंड लिखा हुआ गया है तो भी यहां पर आपको इसका सिगनल का जो फीकुंची है और यहां पर दिखे जिरो जिरो दिखा रहा है हमारा देख सकते हो दोस्तों तो अभी दोस्तों सभी वोल्टेज को में पहले चेक करता हूँ उसके बाद में आपको में यहां पर तो पहले तो अभी यहां पर वोल्टेज को में चेक करता हूँ तो पहले तो यहां पर मैं देख लेता हूँ यहां पर 15 वोल्ट के करेब में बनना चाहिए दोस्तों तो यहां पर प्रोप्र हमारा बन रहा है तो अभी सिग्नल आइसी पर हमें 3.3 वोल्ट यहां पर मिलना चाहिए तो यहां पर इसे 2.5 वोल्ट मिलना चाहिए यहां पर दोस्तों सिग्नल आइसी हमारा यहां पर उठा रहा है सिग्नल 1.8 वोल्ट और 3.3 वोल्ट तो दोस्तों यहां अमरी सप्लाइस ही सभी ओके है तो अभी यहां पर हमारा मेन आइसी से जो इसका पल्स आता है वो में एक बर यहां पर 1.5 वोल्ट के करिब में यहां पर मिलेगा मैं तो दोस्तों यहां पर OK दिखा रहा है तो भी यहां पर देखू तो यह भी हमें OK दिखा रहा है तो यह वाला PFF है यहां पर मैं देखता हूँ तो इस तरह हमें कुछ नहीं दिखा रहा है दोस्तों यहां पर देखिए तो यहां पर एक बार चेक करता हूँ, यहां पर भी नहीं दिखा रहा है, तो अभी एक बार हमें यहां पर voltage नहीं पहुंच रहा है, जो signal IC से, और यहां पर 005 आना चाहिए, तो 2 आ रहा है दोस्तों, तो अभी signal IC को पहले में बदल के एक बार देखता हूँ, उसके बाद में चेक करेंगे, दूसरा problem होगा तो, तो अभी दोस्तों, यहां पर थोड़ा सा पेश्ट लगा लेता हूँ, और यहां से signal IC को बाहर निकल लेता हूँ, तो अभी यहां पर IC को रख देता हूँ, तो मेरे पास एक खराब कार पड़ा हुआ है, तो मैं यहां पर इस IC को लिकलता हूँ, यहां से, यहां पर इस IC को रख ता हूँ, यहां पर इस IC को रख ता हूँ, यहां पर इस IC को बिख लेता हूँ, तो यहां पर इस IC को लगा लिया है, और ठंडा होने देता हूँ, उसके बाद मैं आपको दिखाता हूँ, तो दोस्तो अभी मैंने कनेक्शन कर दिया है, तो इहां से ओन करता हूब यहां पेहले वोल्टेज बुन अभ हे देखना है तो दोस्तों भी यहां पर देख सकते हो तो यहां पिया वोल्टेज बन चुका है यहां पे सिगनल की कॉलेटी सकते हो दोनों में आ चुके तो हमारा सिगनल आइसी खरापता तो यहाँ पे हमारा फाइव वॉल्ट से शे वॉल्ट बनेगा यहाँ पे दोस्तो तो देख सकते हो यह मेरा यहाँ पे दिखाएगा दिखे तो अभी हमारा काड ओके हो चुका है जो इसे ही वीडियो देखना चाहते हो तो सेनल को दोस्तो सस्काइब परो ठेंच यू